अब फैक्ट्रियों और कम्पनियों में काम करने वाली महिलाओं के सुविधा और उटकी हाल जीन का खयाल रखते हुए नया नियम लागू किया गया है जिहां अब कम्पनियों को महिला टॉयलेट में सैनिट्री नापकिन रखना आनिबारे होगा जिसके तहद अब हर टैक्ट्री के टॉयलेट में महिलाओं के स्तमाल के ये सैनिट्री नापकिन रखना अनिबारे होगा ये नियम हरा सरकार के श्रम मंत्राले में आठ परवरी को मौडल टैक्ट्री रूल्स के तहद नोटिफिकेशन जारी करके लागू किया है मंत्राले के इस नोटिफिकेशन के मुतादिक सैनिट्री नापकिन भारती मानकों के अनुरूप होने चाहिए कमपनी को ये भी सुनिश्चित करना होगा कि टॉयलेट में नापकिन की उप्योफ किसंग्या बरकरार रखी जाए इसके साथ ही ये भी कहा गया है कि सभी महला टॉयलेट में डिस्पूजल बस्टीम भी रखे जाए ताकि नापकिन को कलक्त किया जा सके कमपनी को यूज़ नापकिन के निप्टान की भी उचिसवरस्था करनी होगी आपको बता देंगी जुलाई 2017 में जीएस्टी लागू होने के बाद सेनिट्री नैपकिन पर भी 12 फीसदी टेक्स लगा दिया गया था जिसके बाद तमाम महलाओं और सामाजिक कारेकरदाओं ने इसका विरोध किया था और इसी विरोध के चलते पिछले साल जुलाई में सरकार ने सैनिट्री नैपकिन पर से इस जीएस्टी को पूरी तरह से हटा कर इसे टेक्स प्री कर दिया था फिलालिस नियम के लागू होने से महलाओं को ज़रूर आसानी होगी हमारी वीडियो उसको देखने हैं बाद लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मिलकुल न भूले